फ्रेंड्स, आज का वीडियो में हम ऐसे एक penny stock के बारे में डिस्कस करेंगे जिसमें इतना पोटेंशियल है जो पैसा को हर साल डबल कर सकता है। यहाँ पर आप देख सकते हैं एक कंपनी मार्केट में लिस्टेड है ओनली दो से तीन साल ही हुआ। तो देखिए लास्ट वन ईयर में एक कंपनी कितना हंड्रेड एटीन परसेंट रिटर्न बना के ऑलरेडी दे चुका है शेयर होल्डर को। ओके, और सिर्फ देखिए हंड्रेड फिफ्टी करोड़ का मार्केट कैपिटल कंपनी का है। ओके, आप लिख लीजिए जितना ज़्यादा पैसा आपको माइक्रो कैप में बनते हुए नजर में आएंगे उतना ज़्यादा पैसा लार्ज कैप में कभी भी बना के नहीं दे सकता है, क्योंकि देखिए लार्ज कैप कंपनीज होते हैं जो वो सेचुरेशन पॉइंट पर आ चुकी होता है और वो जो माइक्रो कैप कंपनी होते हैं वो company double and triple digit के साथ उस कंपनी में ग्रोथ आती है। तो ऐसे कंपनी में हर साल पैसा डबल हो जाती है। जैसे कि देखिए आप इस कंपनी में आप देख सकते हैं यहाँ पर ग्रोथ आ रहा है देखिए डबल डिजिट के साथ। ओके, और अभी देखिए लास्ट थ्री इयर्स में कितना थर्टी फोर परसेंट सी हिसाब से सेल्स ग्रोथ किया है और दिस ईयर कितना फिफ्टी फोर परसेंट हिसाब से ग्रोथ। और देखिए कंपनी का जो प्रॉफिट ग्रोथ है लास्ट थ्री इयर्स में कंपनी कितना thirty two percent and this year forty two percent हिसाब से प्रॉफिट ग्रोथ किया। तो company sales and profit growth में बहुत जबरदस्त परफॉर्मेंस दिया है। इसका स्टॉक प्राइस सीएजीआर देखिए, हर तीन साल में स्टॉक ने 88 परसेंट सीएजीआर रिटर्न को कंपाउंड किया है, यानी कि इस स्टॉक हर साल पैसा डबल हो सकता है। वन ईयर का सीएजीआर देखिए 125 परसेंट जो कि एक्सेलेंट है। ओके, और देखिए स्टॉक का जो 52 हाई है कितना 232 और लो कितना 61.8 और कंपनी का करंट प्राइस कितना 151 रुपीज है, जो अभी देखिए आपको 35 परसेंट से ज्यादा डिस्काउंट में स्टॉक अवेलेबल है। ओके, और इसका जो फेस वैल्यू टेन है, मीन्स फ्यूचर में ये स्टॉक स्प्लिट भी हो सकता है, तो उसके बेनिफिट किसको मिलेंगे, शेयर होल्डर को मिलेंगे। और कंपनी का जो देखिए कंपनी का डेट टू इक्विटी रेशियो 0.05 मीन्स ना के बराबर डेट है, तो हम वर्चुअली डेट फ्री कंपनी इसको बोल सकता है। टोटल डेट कितना 1.73 करोड़ ओनली और रिटर्न ऑन इक्विटी कितना 22 परसेंट। ओके, तो फ्रेंड्स हम जो कंपनी के बारे में बात कर रहे हैं, ये कंपनी का नाम क्या है? देखिए इस कंपनी का नाम है प्रीति इंटरनेशनल लिमिटेड। देखिए ये जो कंपनी बिजनेस करता है ये ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। देखिए ये जो प्रीति इंटरनेशनल हैंडीक्राफ्ट प्रोडक्ट के अंदर काज काम करते हैं। बेसिकली यहाँ पर वेरियस सेगमेंट है, जैसे कि देखिए होम डेकर में, एक्सेसरीज में, होम एंड किचन में और ऑफिस में यूज होने वाला फर्नीचर में। तो देखिए आज ये कंपनी जिस तरीके का प्रोडक्ट मैन्युफैक्चर कर रहा है, जो हैंडीक्राफ्ट प्रोडक्ट से कंपनी मैन्युफैक्चरर करती है और इन प्रोडक्ट की डिमांड इन कमिंग ईयर बहुत ज़्यादा इंक्रीज होने वाला है। और ये प्रोडक्ट की डिमांड क्यों बढ़ेगी मैं आपको बताता हूँ। देखिए India का जो पर कैपिटा इनकम जब बढ़ती है तब हमारी जो डिस्पोजेबल इनकम होती है वो भी बढ़ती है। लोग ज़्यादा से ज़्यादा खर्च करना पसंद करता है और अच्छा चीज़ें लेना प्रेफर करता है। और देखिए हैंडीक्राफ्ट प्रोडक्ट की डिमांड कुछ अलग ही है।
India में अभी जो हैंडीक्राफ्ट इंडस्ट्री है वो बहुत ही छोटा है, लेकिन अगर आप फॉरेन कंट्रीज जैसे यूएस, यूरोप, चाइना तो देखें तो वह बहुत बड़ी ग्रोइंग इंडस्ट्री है। इन कमिंग डेज में India में भी ये इंडस्ट्री बहुत बड़ी बन सकता है, तो यहाँ पर ग्रोथ ज़्यादा पॉसिबल है। और ये चीज़ आप इनका सेल्स ग्रोथ से भी देख सकता है। ओके, तो देखिए 2018 में जो सेल्स था ओनली 9 करोड़ था और अभी 9 करोड़ से इंक्रीज होकर कितना हो चुका है, 57 करोड़ हो चुका है। तो पिछले 5 इयर्स में इसका जो कंपनी का सेल्स है 5 टू 6 टाइम इंक्रीज हो चुका है। और इसका जो ऑपरेटिंग प्रॉफिट मार्जिन ये भी लगातार year to year basis increase हो रहा है। और नेट प्रॉफिट देखिए 0.76 लाख से अभी इंक्रीज होकर कितना हो चुका है, 4.86 करोड़ हो चुका है, यानी कि प्रॉफिट में भी 5 टू 6 टाइम्स इंक्रीज हो चुका है। ओके, देखिए कंपनी का जो कैश कन्वीनियंस साइकिल, तो एक कैश कन्वीनियंस साइकिल क्या होता है? देखिए कैश कन्वीनियंस साइकिल होता है कोई भी कंपनी का जितना कम होता है वो ज़्यादा कंपनी के लिए बेटर है। ओके, कैश कन्वीनियंस साइकिल। और कंपनी का जो डेटर्स डे, ये देखिए कंपनी का जो डेटर्स डे पहले कितना था 152, अभी 52 था, अभी कितना हो चुका है देख लगातार कम होते जा रहा है, कितना 152 से कम होकर कितना हो चुका है 30 डेज में आ चुका है। मीन्स ये भी कंपनी के लिए एक बहुत बड़ा पॉजिटिव पॉइंट है, क्योंकि डेटर्स डे कम होते जाता जा रहा है तो कंपनी का जो पेमेंट होता है और जल्दी मिलता है, ये भी कंपनी के लिए बहुत पॉजिटिव पॉइंट है। मीन शेयर होल्डर के लिए भी अच्छा अच्छा चीज़ है। मीन्स इसके लिए क्या होता है, जो कंपनी जो लगातार ग्रो हो रहा है ये इसका इससे पता चलता है। और कंपनी का जो पीई रेशियो थोड़ा सा हाई है, क्योंकि देखिए कंपनी का आरओसी कितना थर्टी परसेंट, मीन्स देखिए बहुत ही अच्छा है, और R O E twenty two percent, बस देखिए आर ओ सी और आर ओ ई दोनों अच्छा है कंपनी का। ओके, और कंपनी का देखिए इंट्रिंसिक वैल्यू तो डाटा अवेलेबल है नहीं, पीजी रेशियो भी अवेलेबल है नहीं, और प्राइस टू कैश फ्लो कितना 32.4 है। ओके, देखिए ये जो माइक्रो का penny stock होता है ये बहुत ही रिस्की होता है, तो ऐसे स्टॉक में आपका पैसा बहुत जल्दी टेन टाइम्स ट्वेंटी टाइम्स हो सकता है और लॉस होने का भी चांसेस ज़्यादा होता है। और स्टॉक का फेस वैल्यू देखा टेन मीन्स फ्यूचर में ये स्टॉक स्प्लिट भी हो सकता है, तो उसका बेनिफिट किसको मिलेंगे, शेयर होल्डर को मिलेंगे। और डिविडेंड यील्ड देखिए कंपनी डिविडेंड पे नहीं करता है। ओके, it means देखिए कंपनी का जो एक्सेस पैसा होता है वो अपना कंपनी का डेवलपमेंट के लिए यूज करता है। ओके, अभी देखिए कंपनी का जो शेयर होल्डिंग पैटर्न है, देखिए प्रोमोटर के पास कितना 66.77% प्रोमोटर के पास पड़ा है, और 0.22% होल्डिंग किसके पास, डीआई के पास है, और 33.01% होल्डिंग किसके पास है, पब्लिक के पास, मीन्स हम जैसे रिटेलर के पास पड़ा है। अभी देखिए प्रोमोटर का जो होल्डिंग है, प्रोमोटर का होल्डिंग 74.59% से घट के कितना हो चुका है, 66.77 हो चुका है। मीन्स प्रोमोटर अपना होल्डिंग डिक्रीज किया है। तो कोई भी कंपनी प्रोमोटर का होल्डिंग 40% से ज्यादा है तो वो अच्छा माना जाता है। तो फ्रेंड्स ये जो माइक्रो का penny stock में अभी भी 66.77% प्रोमोटर के पास ही पड़ा है। और कंपनी का जो एमसी एसेंशियल हिसाब से ये स्टॉक अभी देखिए fundamental और टेक्निकल में कितना 69 पास आए। तो अभी बट अभी टेक्निकली देखे तो बहुत ही ज़्यादा बियरिश भी है ये कंपनी। ओके, तो फ्रेंड्स ऐसे माइक्रो का penny stock में इन्वेस्टमेंट करने से पहले खुद भी रिसर्च करें, उसके बाद इन्वेस्टमेंट करें और Stock market में कभी भी लोन लेके इन्वेस्टमेंट ना करें। तो फ्रेंड्स ये वीडियो आपको अच्छा लगा तो लाइक जरूर कीजिए और चैनल में नहीं आए तो सब्सक्राइब कीजिए। Thank you.